हेलो दोस्तों कैसे हो आप सभी स्वागत है आपका आपके पने यूटूब चलन पवन सिंग लेक्चरर में और आज का अमारा टोपिक है डोवेरी सिस्टम तो आई यह सुरू करते हैं डोवेरी सिस्टम अपने आप में वेरी मोस्ट इंपोटेंट ओपिक है जो बोड़ आग्जाम्स में आप लोगों को बार बार देखने को मिलता है यह बहुत रिप्रीड कोश्चन है तो आएए सुरू करते हैं राइट अन आर्टिकल ओंदा डोवेरी सिस्टम इन अबाउट वन फिप्टी तो हंड्रेट्स वर्ड्स यहनिकि आपको सोश एक सोपचास सब्सक्राइब दो सब्सक्राइब आपको डोवेरी सिस्टम देहज पर एक निबंद लिखना या आपको लेक लिखना इसमां आपको गिवन इट हैड बैड क्रस्टम इन और सुसाइटी जो आज हमारी जो सुसाइटी समाज हो इसना बुरा री तिर्वाज बन चुका हूं यहां बातकर इस बढ़ेत बहुत बड़ी क्या है विमार यह हमारे समाज की जो différents कि वेक्रतु क्या करते हैं रहे स्पर्स्ट हो क्या करता ही है दोवेरि ओता क्या दा मनी मेने पैसा धन डौलत रुपाई पैसा गूड्स मेने ओता चल संपत्ती हमारे पास क्या होता गुण संपत्त है। चल संपत्ति जो महिला है साधी के समय अपने पती के घर लेक आती है जैसे वोशिंग मसीन फ्रेज कूलर पीवी एक्साटरा आ दिए चीज़े जो भी एक औरतिया महिला अपने पती के आसी इन चीज़ों को लेक आती है क्या का लगता दोरी का लगता एक बार फर से दा मनी माने पैसा दनदोलन नगे चल संपत्ति KBC माने औरती या महिलाई ब्रेंग मैंने लाती हैं, टूदेयर मैंने अपने अजबैंड मैंने पती के याँ पर इंदा मैरिज साधी के समया, साधी में is called the way, वह है देज का लगता, इत मैने हैं इस मेने हैं एस सिरियस प्रोब्लम इन इंडिया यानि कि जो दहज पर था यह एक बहुत गंबीर समस्या हाँ भारत के इंदर कि सम्स्टेट सम्मेने कुछ स्टेट मैंने राज्य आर मायने हैं मोर मैंने अधिक फेक्टिड मैंने परभावेति आनि कि she पुछ राजजी भारत के बहुत ज़्यादी का पर hm कि अधर हैं जो कम थीक मैंने लोग है मैंने फू चुकसले वारिश AWS करते हैं तो वर्तमान जिस कारण प्रत्ता हैं मिल यह बढ़ावा दिया जा रहा हं वह रहा है और जिसके कारण देज पर था क्या मिला बढ़ा है मिला फिर हम देखते हैं दोगेरी सिस्टम देज पर था हाज बीन ए चालेंज और पॉर पीपल जो देज पर था या आज समाज में गरीब लोगों के लिए गरीब लोगों के लिए एक चुनोती हो चुकिया बहुती बड़ लोगों के लिए अभिस्राब गरीब लोगों के लिए दहेज पर था एक बहुत बड़ी चुनोती हो चुकि और क्या हो चुका है अभिस्राब बन चुका है क्योंकि गरीब लोग को आज साधी करना अपनी जो बेटियां होती है उनकी साधी करना उनके लिए बहुत बड़ी क चुनोती है क्योंकि अमीर लोगों को देहच देना बहुत आसान होता है ते लेकिन आज गरीब लोग अपने लड़की की साधी करते हैं में चार बार सोचता कि क्या करना है कहां से पैसे लेकाने हैं कैसा सामनेवालों का जो लड़के वाले उनका मुग कैसे बंद करना ठीक न लोगों के लिए जो मोडन लोगों के लिए उनके लिए तो बिल्कुल फैसन हो चुका मैंने व्यक्ति लोग नीड मैंने चाहते हैं मोर मैंने अधिक मनी मैंने पैसा लोग बाग अधिक साधिक पैसा चाहते हैं जितना उन्हों दहेज दिये रहता हैं उससे ज्यादा दहेज मांगते हैं जिसके कारण क्या होता है सम सम मैंने कुछ पीपल मैंने लोग फोर्स मैंने दबाव डालते हैं तुदा ब्राइड ब्राइड मतलब होता है दुलहन जिसके कारण क्योंकि वैक्ति क्या हो चुके हैं लालची हो चुके हैं लालची होने के कारण क्या है जाद हजादे क्या चाहते हैं पैसा चाहते हैं पैसा रात करने के लिए क्या करते हैं जो ब्राइड यहां पैसा लाने के लिए उस पर डबाव डालते हैं इस कारण इस इस बढ़ रही है मैंनी प्रोब्लम बहुत समस्च्य सब्सक्राइब कर देंगे इस कारण से क्या होता है सब्सक्राइब कर देंगे इस कारण इस कारण इस कारण फाउजन्ट ओप इनोसेंट इनोसेंट मैंने होता है मासूम गल्स मैंने लड़किया डूनोट मैरीज इसके कारणी दहिज पर था के कारणी कुछ इनोसेंट्स यानिकी जो बिल्कुल सीधी साधी भोली बाली लड़ी के होती हैं वह किसी के साथ भी मैरीज करना पसंद नहीं करती क्योंकि देख चुकी होती है कि समाज कैसा हर समा इसकारण फाउजन्ट ओप इनोसेंट्ट गल्स कुछ भोली भाली या निर्दोस लड़किया डूनोट मैरीज साधी नहीं करती हैं अब देखते हैं देज लेने के देज लेने और देने के क्या कारण मुख्य कारण क्या देज दिया क्यों जाता है यालि पहली और नुख लेना यह एक तो रिती रिवाज बाब सो रिटिरिवाज है आ देज लेना क्याबना रहा से नहीं जाह सबसे पहले पेहला देखते म्यादे पहले क्या क्या करना स्क्रेण है यह हम एसे स्पार्सिएर्च क्या क्या कि Wikle खोकला कर रहे हों उसे खरक कर रहे हैं तो जो ऐसे थिरी वाजा उना क्या करते छाई खरक कर दे जाना चाहिए efa कले एक ऑजुगा है छो आव तो अब तो पर अब तो इस घिनोनी सोच से बाहर आओ अरे अब तो इस घिनोनी सोच से बाहर आओ देज पर्था को देश से बगाओ का मतलब हुता कभी क्या करन होता हुआ reliable वे अनिक्वल फिर अ क्या करन में कर लेते हैं चार पाई हो गाड़ी हम celebrates I तुम अच्छा का सा दो चार लाक रुपे टिक में देंगे जिसे कारण क्या होता है? धेज पर्था को बढ़ावा मिलता है. तो इसके लिए हमा क्या करना होता है? ऐसे ऐसे अनिकवल मेज हम करनी में चाहिए. हमा क्या करना चाहिए? सब पहली प्राथ मिक्ता होती है लड़कियों को जदे जदे सिक्सित करो उन्हा काम्याब करो यदि लड़की खुद में काम्याब होगी अपने पारों पर खड़ी होगी तो कोई भी देज मांगने किमत नहीं करने का तो सबसा मुख्य कारण क्या भारतिय समाज में लोग भाग अब देहज के लिए तो पैसा जोट लगे लेकिन लड़की के पढ़ाई के उपर पैसा लगाने के लिए तयार नहीं होने के लड़के की बराबर आखड़ी हो जा और हम लगबर बराबर के रिष्टेदारी क्या रखनी चाहिए तो अनिक वल में इसके अंदर सबसे पहला ह और लाट कुछ क्या है तो इसके के समस्स्य और लटका बिल्कुल क्या है तो इसके अधिक ये लिए पाल्स प्राइड कुछ लोग बाग जुठा विमान दिखाते हैं गमन दिखाते हैं कि मेरे पास बहुत ज्याद क्या है अब देखते हैं देज पर्था खतम क्या से किया जा सकता है इसमाने एक लाइन में लिखा इट मैंने हैं को मने रिस्पोंसिबिटी यदि हम देज यह दे मैंने में नाइधर टेक डोवेरी नौर ग्यू यानि कि जो हमारी परजांट जनने सरा ना तो देहज दे और ना देहज ले अच्छे समाज की कलप ना कर सकते हैं इर्मान कर सकते हैं इस परकार से जो हमारा देज पर था कर टोपिक यह एं कंपलीट हो जाता यह दि आपको हमारा या वीडियो पसंद आओ तो आप हमारे यूटूब चलन पवन सिंग लक्षरोर को जरूर सस्क्राइब करे लाइक करे कमेंट करे और सेर करे थैंक्स पर वचिंग दिस वीडियो